Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं सब लोग आप मस्त होंगे और पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स का चैप्टर नंबर थर्ड और उसका लेक्चर नंबर टू है ना, इसके बारे में हमने जनरल बातें सीख ली थी कुछ, और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, मैन्युफैक्चरर्स ऑफ ड्रग को लेकर के कुछ बातें इस एक्ट में क्या बोली गई हैं, और उसमें सारी बातें हमको नहीं पढ़नी है, कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स है हमारे पास जो हमको मैन्युफैक्चर ऑफ ड्रग्स के अंदर पढ़ने हैं। स्टार्ट करते हैं। तो शुरुआत में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है कि आओ देखिए इंट्रोडक्शन में क्या बातें हो रही हैं। तो सबसे पहले तो हम समझेंगे आखिरकार एक्ट के अकॉर्डिंग मैन्युफैक्चर का मतलब क्या है। डेफिनेशन हम लोगों ने देख लिया था, वही सेम चीज यहां पर है। Manufacture in relation to any drug, किसी भी ड्रग्स के रिलेशन में मैन्युफैक्चर को हम कहेंगे ड्रग या कॉस्मेटिक रिलेशन में, जिसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा कोई भी प्रोसेस या पार्ट किसी प्रोसेस का जो मेकिंग बनाने में या चेंज करने में या ऑर्नामेंटिंग सजाने में या फिनिशिंग करने में या पैकिंग करने में, लेबलिंग करने में या तोड़ने में या किसी और तरीके से ड्रग या कॉस्मेटिक में उसको प्रोडक्शन के समय क्या हो रहा है, इस्तेमाल हो रहा है, विद व्यू ऑफ इट्स, किस लिए, क्योंकि हमें आगे जाकर के उसकी सेल और डिस्ट्रीब्यूशन करनी है। बट डज नॉट इंक्लूड, इसके अंदर इंक्लूड नहीं होता है, मैन्युफैक्चर के अंदर क्या इंक्लूड नहीं होगा, कंपाउंडिंग, यानी कि ड्रग की कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग, दोनों बातें समझते हो ना, कंपाउंड ड्रग का बनाना और बेचना है ना, मतलब पेशेंट को देते वक्त जो कंपाउंडिंग होती है, ऑफ एनी ड्रग और packaging of any drug in ordinary course of the retail business. Retail business के दौरान, ठीक है ना, हमें केवल क्या है, इन बातों पे फोकस करना, ये चीजें उसके अंदर काउंट नहीं की जाती हैं। फिर से मैं एक चीज बोल दूं, मैं जो बताना भूल गया, कॉपी पेन लेके बैठे, जब भी फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स को पढ़े कॉपी पेन लेकर के बैठे, जो हेडिंग में पढ़ाता हूं, क्यों, क्योंकि यहां पर जो इसकी इंग्लिश है थोड़ी सी पेचीदी होती है, कई बार टफ होती है, उसकी मैं हिंदी एक्सप्लेन करता हुआ चलता हूं, तो तुम लोग क्या कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके उसके साथ साथ में हिंदी को नोट कर सकते हो, ठीक है ना। अदरवाइज बाद में लेक्चर तुम्हें पूरा रिपीट करना पड़ेगा, रिपीट करना चाहते हो अच्छी बात है, उसमें डबल प्रैक्टिस हो जाएगी, चॉइस तुम्हारी है, ठीक है। अब किस किस टाइप के मैन्युफैक्चरिंग में, मैन्युफैक्चर में किस किस टाइप के लाइसेंस दिए जाते हैं। Following licenses are provided for manufacture of drug under drug and cosmetic act. इतने टाइप के लाइसेंस हो सकते हैं। पहला क्या है, drugs other than those specified in C, C one and X. इनके अलावा जो ड्रग्स है हम लोग देख चुके हैं शेड्यूल है ना, शेड्यूल सी, सी वन, एक्स को छोड़ के जो ड्रग्स है उनका लाइसेंस अलग बनता है। Drug specified in schedule C, C one but not specified in schedule X, जो सी, सी वन में है बट एक्स में नहीं है, कॉमन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, उनके लिए अलग बनेगा। Drug specified in schedule C and C one, जो सी और सी वन में है।
Drug specified in schedule X, जो एक्स में है बट नॉट इन सी और सी वन, वो सी और सी वन में नहीं होगा। एक्चुअली यहाँ पर drug specified in schedule C and C one and X है ना। अच्छा नीचे आ गया पॉइंट, ठीक है। Drug specified in schedule C, C one and X, जो ड्रग स्पेसिफाइड है शेड्यूल सी, सी वन और एक्स में, जो तीनों में पाए जाते हैं उनका अलग बनता है। Drugs for the purpose of examination, test और एनालिसिस, जो ड्रग्स हमारी किसी चीज को एग्जामिन करने के लिए, टेस्ट करने के लिए, एनालिसिस करने के लिए बनती है, वो ड्रग्स का प्रोडक्शन अलग होता है, उसका लाइसेंस अलग बनता है, क्योंकि वो ड्रग बहुत थोड़ी मात्रा में होती है, वो सेल करने के लिए नहीं होती है। Loan licence, loan licence का मतलब क्या है? क्या लोन लेना है? पैसा नहीं, दवाइयां नहीं। तुम्हारे पास पैसा बहुत है, पैसा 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 बहुत है और तुमको क्या है कि दवाई बनानी है। तो तुमने देखा यार उसके पास, सपोज तुम्हारा कोई जानने वाला है या उसने कहा कि भाई उसके पास, बंदे के पास पूरी फैक्ट्री है, सारी मशीनें हैं, लेबर है, वर्कर है, सब कुछ है। तो तुम क्या कहोगे, उसके पास जाओगे, पूछोगे भाई क्या तुम अपनी फैक्ट्री मेरे को लीज पर दे दोगे, ठीक है ना, तो लोन हो गया एक तरह का वो। अब क्या करेगा ये बंदा, जाएगा लाइसेंसिंग अथॉरिटी के पास, कहेगा भाई मेरे को दवाइयां बनानी है, फैक्ट्री उसकी है, फैक्ट्री किसी दूसरे की है, तो ये हो जाएगा अपने पास क्या, loan licence. Repackaging license, repackaging में क्या होगा, मैंने बनाया, सपोज मैंने कोई सोल्यूशन बनाया, ठीक है, बड़ा बड़ा एक ली, आ, हजार लीटर का सोल्यूशन बना लिया, हजार हजार लीटर के, ये बेसिक बता दे रहा हूं मैं, आगे डिटेल, डिटेलिंग, डिटेलिंग भी करेंगे। मेरे पास कितने हैं, हजार हजार लीटर के कंटेनर तैयार किए मैंने, ठीक है, कई सारे कंटेनर तैयार कर दिए मैंने। अब किसी दूसरी, आ, जो थी कंपनी थी, उसने क्या किया, इस हजार लीटर के सपोज पांच कंटेनर तुमसे खरीद लिए, किसी और ने खरीदे होंगे, किसी और ने खरीदे होंगे। अब ये हजार लीटर कंटेनर आगे जाएंगे, इस कंटेनर में से फिर सपोज जो भी उसको दवाई बनानी है, सौ सौ एम एल की हो सकती है, है ना, पांच पांच एम एल की होंगी, जैसा भी उसको बनाना होगा। अब वो इसको क्या करेगा, रिपैक करेगा। एक बार पैकिंग हो चुकी है, इसको ब्रेक करके फिर दोबारा से रिपैक करेगा। That is called repacking, simple भाषा में समझे, ठीक है। अब ब्लड प्रोडक्ट अपने कोर्स में नहीं है, लेकिन हाँ ब्लड प्रोडक्ट्स के लिए भी अलग से लाइसेंस लेना पड़ता है। तो मेरी समझ से बातें यहां समझ गए होंगे। और एक्ट का मतलब क्या होता है, हर एक चीज एथिकल होनी चाहिए, जेन्युइन होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए कि इंसान का नुकसान ना हो। इन बातों को भी ध्यान में रख करके एक्ट के अंदर के पॉइंट तुम बड़े आराम से लिख सकते हो। कैसे, आओ समझते हैं। अब क्या कह रहा है, repacking is also manufacturing for the purpose of the act. Repacking भी मैन्युफैक्चरिंग के अंदर काउंट होती है। मैन्युफैक्चर का देखा, ड्रग तो यहां बन चुका है, लेकिन वापस से उस ड्रग को निकाल के दूसरी शीशियों में भरना है, छोटी छोटी शीशियों में, जो कि अल्टीमेटली उसके पास जाएंगी। किसके पास? आ, कस्टमर के पास। तो वो भी इस एक्ट के तहत मैन्युफैक्चरिंग में काउंट होती है। क्वेश्चन आ सकता है क्या रीपैकेजिंग मैन्युफैक्चरिंग है? Yes. If drug are manufactured in more than one set of premises, अगर ड्रग कहां बना है, more than one set of premises, यानी कि मान लो किसी के पास तीन चार फैक्ट्रियां हैं, एक फैक्ट्री, दूसरी फैक्ट्री, तीसरी फैक्ट्री, ठीक है ना, अलग अलग फैक्ट्रियां हैं, और कुछ ड्रग उसको यहां बनानी है, कुछ यहां बनानी है, कुछ यहां बनानी है, तो उसको तीनों के लिए a separate application is to be made and separate licence shall be issued in respect of each such premises. क्यों? हर एक प्रीमाइसेस मतलब जगह, हर एक फैक्ट्री के लिए, हर एक जगह के लिए उसको अलग लाइसेंस की जरूरत पड़ने वाली है। क्यों भाई? हर एक फैक्ट्री में क्या पता कैसा हाइजीन हो, कैसे इक्विपमेंट्स हो, पुराने नए, है ना, हर चीज का इंस्पेक्शन होता है, उसके लिए अलग से लाइसेंस मिलता है। फिर यानी कि आपको भले दवाई सेम बनानी है लेकिन अलग फैक्ट्री में बनानी है तो उसके लिए अलग से लाइसेंस लेना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? लाइसेंस फॉर मैन्युफैक्चर और सेल और distribution of drugs are granted और renewed by central licensing approval authority. कौन देगा? <coughs> सी एल ए देगी, जो कि अपॉइंट की गई है बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। अब जो सी एल ए है कैन डेलीगेट हिज पावर, वो अपनी पावर किसी और को दे सकता है, of signing licenses to any other person under his control, जो उसके कंट्रोल में होता है, with approval of the central government. ऐसा हो सकता है कि ये, ये काम अपने अंडर किसी और को भी दे सकता है, ऐसा हो सकता है। अब ये क्या चीज होती है अपने कोर्स में नहीं है, ठीक है। तो यहां तक तुम्हें एक इंट्रो समझ में आया होगा आखिर मैन्युफैक्चरिंग होती क्या है, किन किन चीजों के लिए हमें, अ, कौन कौन सी चीजें मैन्युफैक्चरिंग के अंदर काउंट की जाएंगी, ठीक है ना, और कैसे कैसे अलग अलग प्रीमाइसेस है उनके लिए भी हमें अलग अलग लाइसेंस लेने पड़ते हैं। अब इसमें सबसे पहला टॉपिक आता है prohibition of manufacture and sale of certain drugs, और यही सेम टॉपिक, ठीक है, अगर तुम्हारे पास सिलेबस है तो सेल्स ऑफ ड्रग में भी दे रखा है, सेल्स ऑफ ड्रग है ना, जो कि हमारा लेक्चर नंबर 4 बनेगा, ये लेक्चर नंबर 2, ठीक है, तो लेक्चर नंबर जो 4 बनेगा हमारा, उसमें सेल्स ऑफ ड्रग आएगा, उसमें सेम टॉपिक दे रखा है, तो यहीं पढ़ लेते हैं उसको हम लोग, ठीक है। From the date notified by the state government, जिस दिन से सेंट्रल जो स्टेट गवर्नमेंट है डेट दे देगी, मतलब no person shall himself manufacture for sale और डिस्ट्रीब्यूशन और सेल और डिस्ट्रीब्यूट, मतलब कि जिस दिन से स्टेट गवर्नमेंट एक डेट दे देगी, किसी की डेट दे देगी कि ये दवाई नहीं बननी है, ये दवाई बैन हो गई है, उस दिन से, जिस दिन से फ्रॉम द डेट नोटिफाइड, जिस दिन से गवर्नमेंट ने डेट नोटिफाई करा दी, दे दी, ठीक है, नो पर्सन शैल हिमसेल्फ, न कोई भी पर्सन खुद मैन्युफैक्चर नहीं करेगा या सेल करेगा ना डिस्ट्रीब्यूशन करेगा, ठीक है, कुछ भी काम नहीं करेगा। और वो कौन सी ड्रग होंगी, कौन सी होंगी, any drug which is not of standard quality, जो कि स्टैंडर्ड क्वालिटी की नहीं है और मिसब्रांडेड है, अडल्ट्रेटेड है या स्प्यूरियस है। अब स्प्यूरियस तो समझते होगे, ठीक है ना, इसको मैंने बताया था जब पूरी पूरी दवाई चेंज हो जाती है तो हम यहां कह सकते हैं एक तरह से नकली दवा, है ना, मिसब्रांड मतलब ब्रांड उसकी चेंज कर दी गई है। अब आगे, any cosmetic which is not of standard quality. अब यहां पे क्या था, ड्रग, एक बारी क्या आ गया, कॉस्मेटिक आ गया।
और is misbranded, adulterated और स्प्यूरियस, ठीक है ना। तो जिस दिन से स्टेट गवर्नमेंट कह देगी फला फला चीज नहीं हो बननी है, सेल होनी है, तो कौन कौन सी चीजें नहीं हो सकती हैं उनकी लिस्ट है। अब आगे ये अपने क्वेश्चन भी है। एनी पेटेंट और proprietary medicine whose formula is not disclosed on label और द कंटेनर। कोई भी पेटेंट या प्रोप्राइटरी मेडिसिन है, समझते हो ना, पेटेंट और प्रोप्राइटरी मेडिसिन सब कॉलेज वगैरह में सब पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। हुज फॉर्मूला इज नॉट, जिसका फॉर्मूला डिस्क्लोज नहीं है लेबल के ऊपर, जो लेबल लगता है दवाई के ऊपर, अगर उसका फॉर्मूला नहीं दिया जा रहा है, ठीक है ना, या कंटेनर के ऊपर जो लेबल लगता है उसका, उसका फॉर्मूला नहीं लिखा हुआ है, तो वो दवाइयां आप ना सेल कर सकते हो ना मैन्युफैक्चर कर सकते हो। Any drug which is purpose to cure, ठीक है, जिसको क्योर, किसको क्योर करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए, any disease specified in schedule J. Schedule J पता है ना, एड्स जैसी बीमारियां थी, डायबिटीज जैसी बीमारियां हैं, इनको क्योर किए ठीक हो जाएंगी। इन बीमारियों के लिए अगर कोई दवा मैन्युफैक्चर कर रहा है, अब तुम कहोगे सर डायबिटीज के लिए दवाई आती है, डायबिटीज की रोकथाम के लिए आती है, पहले बता चुका हूं मैं, डायबिटीज का परमानेंट इलाज नहीं होता। अगर कोई कह रहा है क्योर मतलब हो गया परमानेंट इलाज, कि परमानेंट इलाज हो जाएगा, प्रिवेंट करो, डायबिटीज तुम्हें कभी होएगी ही नहीं, ऐसा बोल कर कोई दवाई बेच रहा है तो गलत है। ना ऐसी दवाइयां मैन्युफैक्चर होंगी, ना ऐसी दवाइयां सेल की जाएंगी। Any cosmetic containing any ingredient which may render it unsafe और हार्मफुल फॉर यूज, कह रहा कोई भी कॉस्मेटिक जिसके अंदर ऐसा इंग्रेडिएंट हो जो उसको बना देता है अनसेफ और हार्मफुल यूज करने के लिए, वो दवाई ना मैन्युफैक्चर होगी ना सेल होगी, ठीक है। एनी ड्रग और कॉस्मेटिक इन कॉन्ट्रावेंशन मतलब होता है उल्लंघन करना, जो एक्ट का और रूल जो दे रखे हैं हमारे एक्ट और रूल, उसके अंडर उसका कोई उल्लंघन करता हुआ कोई ड्रग या कॉस्मेटिक होगी, वो ना बनेगी ना सेल होगी। एनी ड्रग और cosmetic which has been imported और manufactured in contravention of the provisions of the act and rule there under और in contravention of the conditions of the licence, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक्ट एंड रूल तो बात आ गई। अब क्या है, कोई भी ऐसी दवा या कॉस्मेटिक नहीं बनेगी जो तुमको लाइसेंस दिया गया है, अगर उसका उल्लंघन हो रहा होगा तो भी वो दवा ना मैन्युफैक्चर की जाएगी ना सेल की जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ये पॉइंट आ जाते हैं। और देखते हैं आगे, every person not being manufacturer of a drug or cosmetic or his agent for the distribution shall if so required disclose to the inspector the name or address and other particulars of the person from which he procured the drug or cosmetic. अब देखो यहाँ बड़ी अजीब सी लाइन होगी, हर एक पर्सन नॉट बीइंग मैन्युफैक्चरर, जो कि मैन्युफैक्चरर नहीं है ड्रग का या कॉस्मेटिक का, बात समझ में आ रही है, every person not being manufacturer of drug and cosmetic या उसका कोई एजेंट है फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन जिसको अथॉरिटी नहीं है, अगर ऐसा करेगा should require the disclose to the inspector, जो हमारे ड्रग इंस्पेक्टर होते हैं उसको क्या करेगा, डिस्क्लोज करेगा the name, address and the other particulars of the person from whom he procured the drug और कॉस्मेटिक, ठीक है ना।
तो वो क्या करेगा, बताएगा कि तुम कहां से दवाई ये लेके आ रहे हो, कहां से ये तुम्हारी बन रही है वगैरह वगैरह सारी चीजें बताएगा, ठीक है। आगे आते हैं, ठीक भाई, जाहिर सी बात है जो मैन्युफैक्चरर नहीं है, जो कॉस्मेटिक का बनाता नहीं है, तो कहां से लेके आ रहा है वो, उसको उसे ड्रग इंस्पेक्टर को बताना पड़ेगा। A drug or cosmetic shall not be rendered to be misbranded. एक ड्रग और कॉस्मेटिक को मिसब्रांडेड नहीं समझा जाएगा या अडल्ट्रेटेड नहीं समझा जाएगा, नकली नहीं समझा जाएगा। अगर ये दो कंडीशन अगर होती हो तो ऐसे केसेस में उसे उल्लंघन नहीं माना जाएगा, उसे नकली, मिसब्रांडेड और स्प्यूरियस नहीं माना जाएगा। कौन सी दो कंडीशन है, आओ समझते हैं। ये दो कंडीशन है। There has been added there to some innocuous substance. अगर हमने ड्रग के अंदर कोई ऐसा सब्सटेंस मिला दिया है जो कि हानिकारक नहीं है, इनोक्वस, हार्मलेस है, ठीक है, या कोई हमने इंग्रेडिएंट मिलाया है जो कि जरूरत है उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए। देखो अब तुम लोग कहोगे सर तो, तो ऑब्वियस ही बात है, वो तो उसके अंदर काउंट ही नहीं किया जाएगा, लेकिन ये स्पष्ट लिखा गया है, ठीक है ना। ये बात, सारी बातें लीगल में, लीगल चीज में, कानूनी चीज में हर एक चीज लिखित होती है, ठीक है। तो वो कह रहा है कि कोई भी चीज हम ड्रग को बनाते वक्त उसके बनाने में जो हेल्प करती है लेकिन हार्मफुल नहीं है, ठीक है, और preparation as an article of commerce in state fit for carriage और कंजप्शन, और वो क्या है, कॉमर्स में एक आर्टिकल है, मतलब कॉमर्स हो सकता है उसका कॉमर्शियल एक तरह से लेन देन हो सकता है, उसे खरीद और बेच सकते हैं, उसको ढोआ जा सकता है, उसको कंज्यूम किया जा सकता है, and not to increase the bulk, वो दवाइयों का वजन नहीं बढ़ाएगा, और वेट और मेजर ऑफ द ड्रग और कॉस्मेटिक, और टू कंसील, कंसील मतलब कोई चीज छुपाना, इट्स इंफीरियर क्वालिटी और अदर डिफेक्ट, और वो जो, अ, सब्सटेंस है, अ, ड्रग को उसकी कोई खराबियों को छुपाएगा नहीं, या ड्रग की जो इंफीरियर क्वालिटी है उसको छुपाएगा नहीं। वो केवल क्या है, इसीलिए डाला गया है क्योंकि क्या कर रहा है वो, रिक्वायर फॉर इट्स मैन्युफैक्चर से बाइंडर्स वगैरह होते हैं जिसको हम एक्सीपिएंट्स बोल देते हैं, तो वो सब चीजें क्या होंगी, अलाउड हैं, उसको मिसब्रांडिंग या अडल्ट्रेटेड नहीं कहा जाएगा। ऑब्वियसली बात है भाई, हम प्योर केमिकल को लेकर के दवाइयां नहीं बना सकते, बात समझ में आ रही है। या दूसरा क्या है, in a process of manufacture preparation या कन्वीनियंस, है ना, उसको लेके जा रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, some extraneous substance has been unavoidably become intermixed with it. कई बार कुछ अनअवॉइडेबल सब्सटेंस होते हैं जो उसके अंदर मिल ही जाते हैं। छोटी सी चीज ले लें, ऑक्सीजन मिल ही जाती है, भले आगे जाके ऑक्सीडाइज कर देगी दवा को, लेकिन वो मिल गई उसके अंदर, ठीक है ना, ठीक है। अब वो चीज मिल गई है जो कि अनअवॉइडेबल, उसको हम रोक ही नहीं सकते हैं, ठीक है। However this does not apply in relation to the any sale, लेकिन जो चीज मिली है उसका सेल से कोई लेना देना नहीं है, उसको डिस्ट्रीब्यूशन से कोई लेना देना नहीं है। भाई ऑक्सीजन मिल गई है उसको थोड़ा बेचा जाएगा ना, उसकी सेल हो रही है, ठीक है। ऑफ द ड्रग और cosmetic occurring after the vendor और distributor becomes aware of such intermixing, और वो लोग जानते हैं कि हाँ उसके अंदर क्या चीज मिक्स हो रखी है, ऑक्सीजन का मिक्स होना बुरा थोड़ा ना, लेकिन हाँ ऑक्सीजन की वजह से ऑक्सीडेशन करा देता है। एक उदाहरण के तौर पे दे रहा हूं मैं। तो ऐसी कोई चीज अगर मिलावट में मिल गई है या ये चीज है तो इनको हम अडल्ट्रेशन नहीं कहेंगे, इसको हम स्प्यूरियस नहीं कहेंगे, इसको हम मिसब्रांडिंग नहीं कहेंगे। क्लियर है बातें? तो फिर कह रहा हूं ये कानूनी बातें हैं, ठीक है, इसको हम और सिंपल तरीके से लिख सकते हैं, लेकिन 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 ये समस्या कहां खड़ी हो जाएगी, ये लैंग्वेज क्यों जरूरी है, इसको बहुत सिंपल तरीके से लिख सकता था मैं, ठीक है ना, और बताऊंगा भी, लेकिन एक समस्या पता कहां खड़ी हो जाएगी, जब यही क्वेश्चन तुम्हारे किस में आएंगे बेटा, जब ये क्वेश्चन तुम्हारे किस में आएंगे, ऑब्जेक्टिव में आएंगे, तो वो सिंपल लैंग्वेज में नहीं होंगे। एग्जाम में सिंपल लैंग्वेज में लिख के आ जाना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब ऑब्जेक्टिव आएगा तो वो ये लैंग्वेज लिख करके आएगी, ध्यान रखना। तो तुम्हें उसे पहचानना होगा कि अच्छा ये है तो इसका आंसर ये होगा। तुम अगर ये लैंग्वेज नहीं पढ़ पाओगे, पहचान नहीं पाओगे, मैंने सिंपल लिखवा दी कि कोई भी अनअवॉइडेबल चीज, मैं सिंपल लिख दूं कि if any unavoidable substance is mixed with it, mixed with क्या drug and it is known for किसके लिए, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए और वेंडर के लिए, then it is allowable. तो ये बात फिर समझ तो गए तुम लोग, लिख भी लोगे इसको, और तुम लोग ऐसा एग्जाम में लिखोगे चल जाएगा, नंबर मिल जाएंगे। लेकिन क्वेश्चन जब पूछेगा वो तुमसे ऑब्जेक्टिव में, ऑब्जेक्टिव में लैंग्वेज आएगी, ठीक है, तो वो वहां पर प्रॉपर लैंग्वेज पूछेगा। तो इसीलिए हमें एक बार लैंग्वेज को ध्यान देना है। बात समझ में आ रही है? और इसकी हिंदी वाले जो बच्चे हिंदी में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं वो इसका हिंदी वर्जन जो एग्जैक्ट लैंग्वेज है उसको जरूर ध्यान दें, क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज थोड़ी सी कानूनी है। आगे आते हैं, condition for the grant of licence and the condition of licence. देखो फिर बता दे रहा हूं, लिखने के लिए अपनी सिंपल लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। केवल दिक्कत कहां आएगी, जब तुम्हारा मान लो यही क्वेश्चन आ गया तुम्हारा, ठीक है ना, क्वेश्चन आ गया which of the following condition is allowable in drug and cosmetic act for manufacturing of drug. अब एक कंडीशन ये दे रही है, एक कंडीशन ये दे रही है, फिर बोथ ए एंड बी। अब तुम अगर ये लैंग्वेज ही नहीं समझ पाओगे तो आंसर कैसे करोगे, ठीक है ना। तो थोड़ा फिर कह रहा हूं, लिखो अपनी सिंपल भाषा में। अगर क्वेश्चन आ गया तीन नंबर का कि लिखो भाई इसके बारे में, मैन्युफैक्चर के बारे में, तो लिखो सिंपल, लेकिन समझो भी साथ साथ में, ठीक है। अब पढ़ लेते थोड़ा सा। कंडीशन फॉर द, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन का मतलब टॉपिक है। एक क्वेश्चन, एक टॉपिक था हमारे पास, एक टॉपिक था हमारे पास कौन कौन सी दवाइयों को रोक दिया गया है, प्रोहिबिट कर दिया गया है मैन्युफैक्चर करने से और सेल करने से, उनकी कंडीशन है कौन कौन सी है। अगला टॉपिक है हमारे पास कि क्या कंडीशंस हैं लाइसेंस देने के लिए और कंडीशन ऑफ द लाइसेंस, और लाइसेंस देने के बाद क्या क्या होना चाहिए। तो grant of licence and condition of licence, क्या ग्रांट देने के लिए क्या क्या होता है, और लाइसेंस की, लाइसेंस ऐसा हो गया ना कि मैं, ठीक है, मैं तुम्हें ये काम दूंगा, ठीक है ना, उसके लिए क्या कंडीशन है, और जब तुम्हें काम मिल गया फिर क्या कंडीशन है। ठीक है, तुम्हें काम मिल गया, एक उदाहरण के तौर पर लेते हैं, तुम जॉब के लिए गए, सारे सर्टिफिकेट वगैरह ओके थे, ठीक है, तो जो जो कंडीशन थी फॉलो हो गई, तुम आ गए। अब जब जॉब मिल गई तो क्या कंडीशन लगेंगी, सुबह नौ बजे ऑफिस आ जाओ, ये उसके बाद जॉब मिलने के बाद, ठीक है, एक बजे लंच होगा, दो बजे तक वापस आ जाओ, पांच बजे से पहले घर नहीं जाओगे, छुट्टियां नहीं मिलेंगी, ये सब आफ्टर वाले हो गए। तो लेने के लिए ग्रांट ऑफ लाइसेंस और कंडीशन ऑफ लाइसेंस, जब लाइसेंस मिल गया है फिर क्या क्या करना है हमें और क्या क्या नहीं करना है हमें, वो सारी बातें इसके अंदर काउंट की जाती है। बात समझ में आ रही है? बहुत आराम से समझाता हुआ चल रहा हूं क्योंकि लॉ है ये, लॉ एंड एथिक्स में बड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, तो समझते चलना। जो बात बोली गई condition for the grant of licence and condition of licence, कुछ बच्चे कहते हैं दोनों का मतलब एक ही तो है, नहीं भाई, एक कंडीशन देने के लिए और लाइसेंस की कंडीशन, दोनों में अंतर है। तो इन्होंने नीचे एक्सप्लेन भी किया है, there are two types of conditions, condition दो टाइप की है। एक condition which are to be satisfied before a licence. अब जैसे मान लो तुम दुकान खोलने जा रहे हो तो क्या क्या लाइसेंस कंडीशन चाहिए हमें, एक जो स्क्वायर उसका मेंशन होता है कि इतने एरिया का हमें दुकान चाहिए, ठीक है, फ्रिज होना चाहिए, वेल मेंटेन्ड क्या होना चाहिए, तुम्हारे पास फर्नीचर होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। ये कंडीशन हो गई, तुम्हारी डिग्री वगैरह सब होनी चाहिए, मिल गया लाइसेंस। अब उसके बाद ये ड्रग होगी तो रजिस्टर मेंटेन करोगे, सेल की रसीद मेंटेन करोगे, क्या क्या चीजें और करनी पड़ेंगी बाद में, वो सारी हो गई आफ्टर वाली। बात क्लियर हो गई, good. Condition which are to be satisfied after the licence is granted, ठीक है ना, condition which are to be satisfied after the licence, licence grant होने के बाद क्या क्या कंडीशन लगती है तो उसको देखते हैं हम लोग। तो एक देखो यहां पर तुम लोग क्या कर सकते हो, चाहो तो इसको हटा एक जनरल याद रख सकते हो, ठीक है। जनरल में बात करेंगे condition for the grant of licence, ये जनरल हो गया, लेकिन हमारे कोर्स में ऐसा मेंशन नहीं है कि manufacture of drug specified in schedule C, C one and X, इसके लिए क्या कंडीशन है और इसके लिए क्या कंडीशन ऑफ लाइसेंस है। लेकिन क्या है कि हम लोग दो चीजों के अंदर पढ़ते हैं चीजों को, तो बता रहा हूं मैं। पहला जो हमको लाइसेंस दिया जाता है, दो कौन सी ड्रग होती है, एक सी, सी वन और एक्स, एक लाइसेंस इसके लिए मिलता है और एक लाइसेंस इनको छोड़ करके बाकी दवाइयों के लिए मिलता है। तो लगभग दोनों में कंडीशन हमारी सेम ही है, ठीक है। तो आओ देखते हैं। Application for the licence of manufacturing drug specified in schedule C, C one excluding, excluding those of the schedule X, schedule X को छोड़ करके, should be made to the licensing authority. Application कहां जानी है, लाइसेंसिंग अथॉरिटी के पास और सी एल ए ए के पास इन फॉर्म 27। ध्यान रखना कौन सा फॉर्म होता है, 27। अगर तुम्हें मैन्युफैक्चरिंग करनी है ड्रग तो 27 फॉर्म में जाएगा। For manufacture of drug specified in schedule C, C one and X in form 27 B. अगर एक्स को भी बनाना है तुम्हें तो बी पे आ जाओगे, ठीक है। Respective licence are issued in form of 28 and 28 B. तुमने जब अप्लाई किया तो एप्लीकेशन कौन सी थी, सत्ताईस और सत्ताईस बी। और जब तुमको मिला लाइसेंस, वो लाइसेंस कौन सा था? अट्ठाईस और अट्ठाईस बी। ध्यान रखना, एप्लीकेशन नंबर अलग होता है और जो लाइसेंस मिलता है उसका नंबर अलग होता है, ठीक है। Application for including any additional drug in the licence should be accompanied by a fee of rupee fifty. Application for including any additional drug. अब अगर तुमने मान लो एक बार लाइसेंस दे दिया कि सी सी वन, अब तुम चाहते हो नहीं हमें कुछ और दवाइयां मैन्युफैक्चर करनी है, तो उसके लिए फिर एक एडिशनल फॉर्म लगेगा, ठीक है, और उसका एक एडिशनल चार्ज लगेगा और पाँच, पचास से लेकर के पांच सौ रुपए तक का एडिशनल फी लग सकती है। चलो ये तो होगी नॉर्मल बात, ये अगर नहीं पता होगा चल जाएगा एक बार को। क्यों, हमको हमारे पास मेन क्या है, condition for the grant of licence. अब condition for the grant of licence, licence देना है तो तुमको ये, अगर मान लो तुम दवाइयों को मैन्युफैक्चर करना चाहते हो, दवाइयां बनाना चाहते हो फैक्ट्री में, तो ये सारी कंडीशंस तुमको फॉलो करनी पड़ेंगी। तो कह रहा है before the grant of licence the following condition must be complied by the applicant. ये एप्लीकेंट के द्वारा ये सारी कंडीशन फॉलो होनी चाहिए। तो पहली कंडीशन क्या है, the manufacture will be conducted under the active direction of a competent technical staff, ठीक है ना। जो मैन्युफैक्चर है वो कंडक्ट किया जाएगा, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग किसके अंडर में होगी, एक्टिव डायरेक्शन। कौन देंगे, कॉम्पिटेंट स्टाफ। कॉम्पिटेंट मतलब हो गया डिग्री होल्डर, ऐसे नहीं कि अरे गरे किसी को पकड़ लिया, ठीक है। Consisting of at least one person who is full time employ and who is competent staff होगा, और जिसके अंदर एक ऐसा होगा जो कि फुल टाइम एम्प्लॉय होगा। फुल टाइम एम्प्लॉय मतलब जाहिर सी बात है चौबीस घंटे तो कोई काम करेगा नहीं, तो फुल टाइम मतलब हो गया परमानेंट एक तरह का वहां का एम्प्लॉय रहेगा, ठीक है ना। या यूं कह लें अगर आपका काम लगातार चल रहा है तो वैसा ही एक स्टाफ, मान लो आठ से आठ की एक नौकरी होगी, फिर अगले शाम के लिए नेक्स्ट शिफ्ट के लिए दूसरा स्टाफ होगा जो कि बिल्कुल उसी के जैसा होगा, तो एक परमानेंट चाहिए होगा एक। और उसके पास क्या क्या डिग्रियां होनी चाहिए जो परमानेंट होगा, a graduate in pharmacy, pharmacy B pharm होना चाहिए, या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के अंदर उसे ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। ऑफर रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, कहां से होना चाहिए, एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, with at least eighteen month of practical experience, उसे अठारह महीने का कम से कम एक्सपीरियंस हो। अब after graduation in manufacture of drug to which this licence apply, ठीक है ना, उसी ड्रग में जो ड्रग बनाना है। अब तुम लोग कहोगे सर मैन्युफैक्चर नए नए बच्चे हो तो वो कैसे, भाई देखो ऐसा होता है, जो नया बच्चा होता है वो किसी के अंदर पहले ट्रेनिंग लेता है, नई फैक्ट्री में जाएगा, मेन हेड के अंदर ट्रेनिंग ले, ट्रेनिंग ले रहा है, दो तीन चार महीने ट्रेनिंग ले रहा है, फिर वो क्या करेगा, हेड काम नहीं करेगा, उसके अंडर में कुछ बैच बनेंगे, इस तरीके धीरे धीरे उसे एक्सपीरियंस आता है, फिर वो अपना एक्सपीरियंस काउंट करता है और उसे फिर एक्सपीरियंस मिल जाता है, ठीक है ना। अ ग्रेजुएट इन साइंस, या क्या होना चाहिए, या तो ये होना चाहिए अ ग्रेजुएट इन साइंस होना चाहिए ऑफ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से जो रिकॉग्नाइज्ड हो, यानी कि जो वैलिड हो, who passed in degree with chemistry से, जिसने डिग्री पास कर रखी हो या माइक्रोबायोलॉजी से, as principal subject and head at least, मतलब मेन सब्जेक्ट केमिस्ट्री और माइक्रोबायोलॉजी होनी चाहिए, ठीक है, और कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in the manufacture of the drug to which the licence applies. अब देखो अगर फार्मेसी कर रखी है तो, तो एक्सपीरियंस कितना मांग रहा है, केवल अठारह का, लेकिन अगर फार्मेसी नहीं कर रखी, केमिस्ट्री में उसने डिग्री ले रखी है, माइक्रोबायोलॉजी में ले रखी है, तो कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए उसे मैन्युफैक्चरिंग फील्ड में, ठीक है। अ ग्रेजुएट इन मेडिसिन, अगर मेडिसिन में ग्रेजुएट है किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से with at least three years of experience in manufacture of relevant drug. तो ध्यान रखो यहाँ पे क्या है, एक तो मैन्युफैक्चर एक्सपीरियंस जरूरी है, दूसरा फार्मा, फार्मासिस्ट, फार्मेसी हो सकते हो, ग्रेजुएट इन साइंस हो सकते हो, ग्रेजुएट इन मेडिसिन हो सकते हो, ठीक है, तब भी आप उसके अंदर अलाउ किए जाओगे। A graduate in chemical engineering of a recognise university with at least three years experience in manufacture of the relevant drug, उस रिलेवेंट ड्रग जो ड्रग हमारा रिलेवेंट है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग में उसको तीन साल का एक्सपीरियंस अनुभव होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? लाइसेंस ग्रांट करने की कंडीशन। तो पहली कंडीशन ये आ गई कि हमारे पास स्टाफ होना चाहिए, उसमें एक स्टाफ ऐसा होना चाहिए उनमें से ये सारी क्वालिफिकेशन, इनमें से कोई एक क्वालिफिकेशन उसके पास होनी चाहिए। और देखें, या फिर क्या हो सकता है, होल्डिंग एनी फॉरेन क्वालिफिकेशन, या उसके पास कोई बाहरी विदेशी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जो बाहर से पढ़ के आया हो, comparable in quality content and training with the above qualification, जो कि कंपेरेबल होगी quality wise, content wise and qualification wise, जो ऊपर, ऊपर मतलब ये जो हमने डिस्कस किए इसके मुकाबले कंपेरेबल होनी चाहिए कि हाँ ऐसी मिलती जुलती है। And is permitted to work as competent staff by central government, और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उसे अलाउ कर दिया जाए, परमिट कर दिया जाए। पहली कंडीशन समझ में आ गई। तो पहली कंडीशन जो थी कि क्या चाहिए ग्रांट ऑफ लाइसेंस के लिए, हमने पहले यहां पर किसकी बात कर ली, स्टाफ की और उनकी डिग्री की। क्लियर है? नाउ अब बात करते हैं दूसरी, the factory condition must be comply with the condition prescribed in the schedule M और एम थ्री। एम में क्या होता है? गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस। तो कंपनी और जो फैक्ट्री की कंडीशन होती है वो बिल्कुल शेड्यूल एम के अकॉर्डिंग जैसा बोला गया वैसी होनी चाहिए। एप्लीकेंट जो एप्लीकेशन दे रहा है should provide adequate space, plant and equipment for any और all manufacturing operation as prescribed in schedule M and M three. तो क्या ठीक है, जो भी एप्लीकेंट होगा वो प्रोवाइड कराएगा, पर्याप्त जगह होनी चाहिए प्लांट उसके अंदर, फैक्ट्री के अंदर प्लांट रखने के लिए, इक्विपमेंट रखने के लिए, है ना, जैसा कि एम और एम थ्री में कहा गया है। Application should provide adequate staff, adequate होता है पर्याप्त, पर्याप्त स्टाफ प्रोवाइड करवाएगा, प्रीमाइसिस एंड लेबोरेटरी इक्विपमेंट, है ना। एप्लीकेशन शुड प्रोवाइड स्टाफ होना चाहिए प्रॉपर, जगह होनी चाहिए, लेबोरेटरी के इक्विपमेंट होने चाहिए लैब वाले सारे, कैरिंग आउट सच टेस्ट, जिससे कि सारे टेस्ट कर सकें, स्ट्रेंथ, क्वालिटी, प्योरिटी की, ठीक है ना। लेबोरेटरी क्यों चाहिए, ये सब टेस्ट करने होते हैं ना कि इसकी स्ट्रेंथ कितनी है मेडिसिन की, क्वालिटी कैसी है, प्योरिटी है कि नहीं है, ठीक है, जैसा कि रूल में कहा गया है। Adequate facility for the storage of manufactured drug should be provided. अब दवा तो बन गई, स्टोर कहां करना है, उसके लिए भी जगह होनी चाहिए। Data on stability of drug that may deteriorate, ठीक है ना, ड्रग की स्टेबिलिटी के ऊपर डाटा होना चाहिए कि ड्रग हमारा स्टेबल है साल दो साल है ना, एक तरह से एक्सपायरी के हम लोग कह सकते हैं जो डिटोरिएट हो सकता है। For fixing the date of expiry shall be furnished to licensing authority, कि ड्रग की स्टेबिलिटी का डाटा कि कब तक वो टिका रहेगा वो क्या हो रहा है, देना होगा उसको, किसको, लाइसेंसिंग अथॉरिटी को।
लाइसेंसी, लाइसेंसी का मतलब होता है, आ, लाइसेंस धारी, जिसको लाइसेंस मिल गया है, shall comply with requirement of GMP, good manufacturing practice के अकॉर्डिंग सारी चीजें, सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करेगा। फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ पेटेंट और proprietary medicine data should be provided to licensing authority. अब कोई पेटेंट ड्रग का मैन्युफैक्चर करना है, है ना, वो तो नया बन के आया हुआ है, तो उसका सारा डाटा लाइसेंसिंग अथॉरिटी को दे-, देना है, जो कि जस्टिफाई करेगा कि that the medicine are stable under conditions of recommended storage, कि जो मेडिसिन है जो उसने बताया है कि इस स्टोरेज में इतनी मात्रा में ये क्या है, स्टेबल है, contain such ingredient and such quantities for which there is therapeutic justification, और उसका जो इंग्रेडिएंट है और जिस क्वांटिटी में दिया जाएगा वो थेरेप्यूटिकली इफेक्टिव है, नुकसान नहीं करेगा। ये सब चीजें जब पेटेंट वाले के लिए सब चीजें अप्लाई कर दी जाएँगी, दे दी जाएँगी, तो क्या होगा, उसे लाइसेंस मिल जाएगा। अब है ना आठ पॉइंट। अब तुम यहां अगर गौर करोगे तो देखो ऑब्वियस ही बात है, एक छोटी सी बात सोचो जरा, क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। अब तुम खुद सोचो भाई, हमारे पास क्वालिफाइड पर्सन होना चाहिए, फैक्ट्री होनी चाहिए, सारे इक्विपमेंट होने चाहिए, ठीक है ना, और क्या होना चाहिए, सारे इक्विपमेंट हो गए, उसके बाद क्या है, स्टोरेज करने के लिए जगह होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसे कॉमन पॉइंट है चार पांच तो जो तुम मन से भी बना के लिख सकते हो। बात समझ में आ रही है? तो थोड़ा सा दिमाग लगा लोगे अगर कि अरे यार ये तो कितना आसान है भाई, अगर फैक्ट्री शुरू करनी है तो क्या क्या चीजें चाहिए होंगी, वही सब चीजें तो दिखानी पड़ेंगी, ठीक है। अब आगे आते हैं, फॉर्म वगैरह कुछ हमें याद करने पड़ जाते हैं। लाइसेंस इन फॉर्म 28 और 28B remains valid for, जो ये लाइसेंस मिला है वो वैलिड रहता है period of 5 year on and and from the date on which it is issued, जिस डेट से वो मिला हुआ है। If application for renewal is made before its expiry, अगर एक्सपायरी से पहले रिन्यूअल के लिए एप्लीकेशन दे दी जाती है और application made within 6 month of expiry, अगर एक्सपायर हो गया उसके 6 महीने के अंदर अगर रिन्यूअल के लिए एप्लीकेशन दे दी जाती है तो, तो ठीक है, otherwise after payment of additional fee वो मिल जाएगा। The licence shall be continue to be valid, वो लगातार चलता रहेगा। लेकिन licence shall be deemed to have expired if the application for its renewal is not made within 6 month of its expiry. अगर अगले एक्सपायर होने के मतलब इस डेट तक खत्म हो गया और उसके अगले 6 महीने तक भी अगर रिन्यू नहीं कराया तो कंप्लीटली एक्सपायर कर जाएगा, फिर पूरा नए सिरे से सारा काम कराना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो ये था कि कब आपको लाइसेंस दिया जाएगा। अगर आप ये सारी कंडीशन फुलफिल करते हैं तो आपको लाइसेंस मिल जाएगा। अब कंडीशन है आपको लाइसेंस मिल चुका है, बात समझ में आ रही है, तो आपको क्या क्या करना है, कंडीशन ऑफ द लाइसेंस। अब देखो लाइसेंसी के लिए सारी बातें चलेंगी, किसके लिए, जिसको लाइसेंस मिल गया है, यानी कि लाइसेंस धारी के लिए सारी बातें यहां पर होने वाली है।
तो licensee should provide and maintain adequate staff and adequate premises. Licensee का काम है, उसको चाहिए कि वो मेंटेन करके रखे, ये नहीं कि तुमने शुरुआत में दिखा दिया कि हमारे स्टाफ पूरा है, अब चार दिन बाद स्टाफ छोड़ छोड़ के जा रहा है, तुम उसकी सैलरी नहीं दे पा रहे हो, है ना। Provide maintain adequate staff and adequate premises, जगह को मेंटेन रखे, and plan for the proper manufacture and storage of substance. Obviously बात है, उसके बाद क्या करना, अब ये भी सोचने वाली बात है, बेटे कॉमन सेंस की बात है, ऑब्वियसली बात है यार, जब लाइसेंस मिल गया तो क्या करना है हमें, हमको प्रॉपर स्टाफ को मेंटेन रखना है, अपने सारे जो हमारा फैक्ट्री का एरिया है उसको प्रॉपर मेंटेन रखना है, ठीक है। लाइसेंसी शुड मेंटेन रिकॉर्ड, हमें पूरा रिकॉर्ड रखना है of the manufacture as per the particulars given in the schedule U. Schedule U में सारा रिकॉर्ड के बारे में बातें हैं, किस किस तरह से रिकॉर्ड रखे जाते हैं, वो सारी बातें यू में दे रखी हैं, तो उसके हिसाब से हमें सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं। लाइसेंसी शुड अलाउ इंस्पेक्टर्स, जो ड्रग इंस्पेक्टर्स होते हैं उनको अलाउ करेगा कि हमारे जब वो आते हैं चेक करने के लिए उनको रोक नहीं सकता वो, उनको अलाउ करेगा कि हाँ ठीक है आए हो, आ जाओ हमारे प्रेमाइसेस में, देखो मैन्युफैक्चरिंग चल रही है, ठीक है। Carried on and to inspect the process of the manufacture, और वो चेक करें भाई देखो हमारा सब कुछ सही चल रहा है, ठीक है, उनको रोकेगा नहीं। Licensee should allow inspector to inspect all register, भाई ठीक है आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तो देख ली कि सब कुछ प्रॉपर चल रहा है, रिकॉर्ड भी दिखाइए आप। तो जो लाइसेंसी है यानी कि जो लाइसेंसधारी है वो इंस्पेक्टर को इंस्पेक्ट रजिस्टर अगर बोलता है तो दिखाना पड़ेगा, रिकॉर्ड सारे दिखाने पड़ेंगे under this rule and to take samples of the manufactured product. और इंस्पेक्टर चाहे तो जो मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है उसका सैंपल लेके जा सकता है कि देखेगा कि तुमने जो बोल रहा हो बात सही चल रही है, इसके अंदर नहीं चल रही हो रही है, यानी कि सारा कंटेंट प्रॉपर है या नहीं है। On request by licensing authority licensee should furnish form every batch, ठीक है, जो ऑन रिक्वेस्ट बाय, जब लाइसेंसिंग अथॉरिटी लाइसेंसी को रिक्वेस्ट करेंगे यानी कि तरह से बोलेंगे तो उसको फर्निश करने पड़ेंगे, दिखाने पड़ेंगे हर एक batch a sample of adequate quantity for any examination, है ना। तो उसको हर एक बैच के सैंपल ले जाकर के दिखाने पड़े, देखो भैया हमने इस बैच का ये रहा सैंपल, इस बैच का ये रहा सैंपल जो हमने दवाइयां बनाई हैं। If any batch has been found out by LA not to be confirm, confirm with the standard, अगर एलए देखती है, लाइसेंसिंग अथॉरिटी पाती है कि कोई बैच जो स्टैंडर्ड्स है, मानक है, उनके अकॉर्डिंग नहीं है, licensee should withdraw the remainder of batch from the sale, ठीक है। तो लाइसेंसी को क्या करना है कि उस बैच की सारी दवाइयों को अगर वो मार्केट में पहुंच गई है तो उनको वापस विड्रॉ करेगा। कैसे करते हैं विड्रॉ पता है ना, तुमने देखा होगा कई बार कुछ गाड़ियां वगैरह आ जाती हैं जो मार्केट में पहुंच जाती हैं, खराब हो जाती हैं, मतलब खतरा होता है जान माल का, वो फैक्ट्री वाले उसको वापस विड्रॉ कर लेते हैं। Licensee should maintain a inspection book to enable inspector to record his impression, है ना, वो सारा इंस्पेक्शन बुक जो जो इंस्पेक्शन वाली किताबें होती हैं वो सबको मेंटेन रखेगा। Licensee should maintain reference sample of each batch of drug manufactured by him in quantity twice than that sufficient for conducting all test. जितना भी वो, जितनी बार बैच तैयार करके वो, आ, दवाइयां बनाएगा उसमें जितनी क्वांटिटी बोली गई उससे दुगनी क्वांटिटी में सैंपल रखेगा ताकि जब उसके टेस्टिंग हो तो आराम से हो जाए।
Licensee should forward to LA of state, जो स्टेट की लाइसेंसिंग अथॉरिटी है उसको फॉरवर्ड करेगा statement of sale effected to manufacturers, wholesaler, retailer, hospital, nursing home और डिस्पेंसरीज एवरी थ्री मंथ। हर एक थ्री मंथ में जो सेल हो रही है, ठीक है ना, उसकी स्टेटमेंट क्या करेगा, उसको वो <coughs> लाइसेंसिंग अथॉरिटी को भेजेगा। बात समझ में आ रही है? ये सारे काम लाइसेंस मिलने के बाद लाइसेंसी को करने हैं, लाइसेंसधारी को करने हैं। क्लियर है बातें? अब मेरे ख्याल से बातें एकदम क्लियर कट हो रही होंगी। ठीक, अब ये जो दो बातें हैं ना, अब यहां पर क्या है, थोड़ा सा बच्चा कंफ्यूज है, कुछ बातें आगे लिखी हुई हैं, तुम्हें फिलहाल दिमाग में यही दो बातें सेट कर लेनी है कि ग्रांट करने के लिए यानी condition for grant of licence और आ, अरे condition of the licence, licence की कंडीशन यानी कि बाद में क्या करना है। अब चाहे वो सी सी वन के लिए हो, एक्स के लिए हो, किसी के लिए हो, ये तो बातें कॉमन है सब में, सब में करनी है, ठीक है ना। लेकिन सी सी वन और एक्स के लिए था वो manufacture of drug other than those specified in schedule C and C one. C और सी वन के अलावा अगर कोई हमें बनाना है तो उसमें भी क्या है, सारी कंडीशन सेम है जो उसमें थी, लेकिन उसके अलावा यहाँ कुछ फॉर्म वॉर्म की बातें मैंने बता दी हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आओ थोड़ा देख लेते हैं। Application for the grant or renewal of license for the manufacture of drugs other than those specified in C, C1 and X. X भी कर सकते हैं, C, C1 and X के लिए तो हमने ऊपर देख लिया। Should be made to LA in form, इसका फॉर्म नंबर क्या होता है 24, and the manufacture of schedule X in form 24F, वो कितना था 27 था, ये 24 और 24F है। रेस्पेक्टिव लाइसेंस आर इश्यूड, और उसके लिए जो लाइसेंस मिलेगा वो 20F और 25F में मिल जाएगा। Application for grant of such licence shall be made for up to 10 items in each category. हर एक कैटेगरी में 10 आइटम के लिए हमको एप्लीकेशन ग्रांट होता है कि 10 आइटम उस कैटेगरी में बना सकते हो। In 24A accompanied by fee of 6000, 6000 की फीस लगती है, and an inspection fee of rupees 1500। भाई जो बाद चेकिंग की जाती है ना कि आपका पूरा जो प्रीमाइसिस है, फैक्ट्री वगैरह सब अप टू डेट है या नहीं है, उसके लिए फीस अलग से देनी पड़ती है, ठीक है। इश्यूड इन फॉर्म 24, ठीक है, 25A। Additional fee of rupees 300 per item is payable for each additional item. अब इसके बाद अगर कोई और एडिशनल आइटम तुमको ऐड करना है उन 10-10 के अलावा भी, ठीक है ना, तो उसके लिए फिर 300 रुपये अलग से देने पड़ते हैं। लाइसेंस इन फॉर्म 25 और 25F remains valid for a period of 5 year and from the date of which it is issued, ठीक है ना। तो जिस तारीख से लाइसेंस मिला है तो वो सारी बातें सेम है, बस फॉर्म का तारीख ध्यान रखोगे, ऊपर जो थे उसमें 27 और 28 थे, इसमें क्या 24 और 25 है। If application for renewal is made before expiry, expiry से पहले दे देगा तो application made within 6 month of expiry after payment of additional fee the licence shall be continue to be valid. Expiry से पहले करा लेगा तो अच्छी बात है, एक्सपायरी के बाद 6 महीने के अंदर करा लेगा तो थोड़ी सी फीस देनी पड़ती है पेनल्टी की और हो जाता है, लेकिन 6 महीने के बाद कराएगा तो बिल्कुल ही बेकार हो जाएगा लाइसेंस, फिर बिल्कुल नया कराना पड़ेगा। Licence shall deem to have expired, deem मतलब कानूनी तौर पर एक तरह से हो जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा, if the application for its renewal is not made within 6 month of its expiry. तो कहीं ना कहीं ये सारी बातें वही थी तो यानी कोई भी ड्रग हुआ तो हमें केवल दो बातें ध्यान रखनी है, ठीक है, सी, सी वन और एक्स के फॉर्म और सी, सी वन के अलावा जो फॉर्म है उनके फॉर्म की डेट याद, फॉर्म कौन से वो याद रख लोगे। उसके अलावा दोनों में कंडीशन सेम है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इसकी कंडीशन नहीं लिखी है मैंने। क्लियर है, दोनों में कंडीशन क्या है, सेम है। अब तीसरी वैरायटी आती है हमारे पास, जो हम ड्रग बनाते हैं किसके लिए, एग्जामिनेशन, टेस्ट और एनालिसिस के लिए। ऊपर की बातें क्लियर हो गई ना अच्छे से, <laughs> ठीक है। फिर कह रहा हूं लॉ है, थोड़ा सा बोरिंग लगता है कई बार, ठीक है, वीडियो पॉज करके मुंह पे छींटे मार के बैठ सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। अब उनके लिए क्या कंडीशन है, जो drug manufacture of drug for examination है ना, ये ड्रग बहुत ज्यादा नहीं बनती है, हमें कोई चीज का एग्जामिनेशन करना है, है ना, डायग्नोस वगैरह करने के लिए कुछ ड्रग्स का इस्तेमाल होता है, टेस्ट करने के लिए, एनालिसिस करने के लिए हमें कुछ ड्रग्स बनाने, केमिकल बनाने हैं। तो उसमें क्या बोल रहा है, licence is necessary for the manufacture of any drug in small quantity. भाई ये सब थोड़ी क्वांटिटी में बनता है, चाहे थोड़ी क्वांटिटी में बने उसके लिए भी हमें लाइसेंस लेना पड़ेगा for the purpose of examination, test and analysis, है ना। ये भले थोड़ी क्वांटिटी में बनेंगे लेकिन लाइसेंस हमें लेना पड़ेगा। If a purpose, if a person proposing to manufacture does not hold licence, if a person जिसका पर्पस है मैन्युफैक्चर करना, does not hold licence to manufacture drugs other than those specified in schedule C, C one X और to manufacture drug specified in schedule C, C one in respect to such drugs, he should obtain licence in form 29। ठीक है, तो यहाँ सीधी सी बात है कि कोई पर्सन है जो मैन्युफैक्चर करना चाहता है उसके पास लाइसेंस नहीं है, ठीक है, तो उसको क्या करना है, यहाँ पर फॉर्म नंबर 29 भरना पड़ेगा उसे। अब if drug is not recognised as safe for use, अगर सेफ नहीं है यूज करने के लिए, licence in form 29 is only granted, उसे 29 फॉर्म में तभी ग्रांट किया जाएगा, ठीक है, if no objection certificate from licensing authority appointed by the central government. Central government के द्वारा जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है वो उसे अगर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देगा तो ही उस कंडीशन में ही ऐसी दवा बनाने को उसे इजाजत मिलेगी। अब तुम कहोगे जो सेफ नहीं है, अरे भाई सेफ नहीं है भाई, पॉइजन है वो भी तो सेफ नहीं है, बात समझ में आ रही है, ठीक है। Licence remain valid for a period of 1 year. अब ऐसे लाइसेंस केवल एक साल के लिए वैलिड रहते हैं। Drug should be kept in container bearing label indicating the purpose for which it has been manufactured. उस ड्रग को प्रॉपर लेबल के साथ कि उसका क्या पर्पस है उसको रखा जाता है। If the drug are to be supplied it should bear label stating name. अगर उसे सप्लाई किया जा रहा है, वहीं मैन्युफैक्चर करके वहीं इस्तेमाल हो गया, अलग बात है। सप्लाई की जा रही है, it should bear label, उसके ऊपर एक लेबल होना चाहिए जिसमें स्टेटिंग लिखा जाएगा name and address of the manufacture का नेम और एड्रेस होगा, साइंटिफिक नेम ऑफ सब्सटेंस होगा, पर्पस होगा उसका, ठीक है, इट हैज बीन मैन्युफैक्चर्ड, किस पर्पस के लिए उसको बनाया गया है, ये सारी बातें उस लेवल पर होनी चाहिए। अब क्या है कि कंडीशन फॉर लाइसेंस, जो ग्रांट के लिए तो वही सारी कंडीशन है, क्योंकि भाई केमिकल जब फैक्ट्री बनानी तो ग्रांट के लिए तो वही सारी कंडीशन आ जाएंगी। और कंडीशन फॉर लाइसेंस, अब आगे वाली ग्रांट जब हो गया तब उसको क्या करना है लाइसेंसी को, drug should be used exclusively for the purpose for which they are manufactured. Drug का केवल और केवल वही इस्तेमाल होगा जिस इस्तेमाल के लिए उसे बनाया गया। टेस्ट के लिए बोला गया तो टेस्ट ही होगा, कोई और काम नहीं होगा उससे।
Licensee should allow inspector to inspect the premises, फिर कहानी वही आ गई, लाइसेंसी अलाउ करेगा इंस्पेक्टर को कि प्रीमाइसेस को, प्रीमाइसेस में आकर के वह चेक कर सके। Satisfy himself that only examination, test and analysis is being conduct, ताकि इंस्पेक्टर सेटिस्फाई हो सके कि वहाँ पर सिर्फ एग्जामिनेशन, टेस्ट और एनालिसिस के लिए ही वो केमिकल का इस्तेमाल हो रहा है। Licensee should keep record, record रखेगा of the quantity of drug manufactured and supplied to any person, जो उसको हो रहा है ना, यहाँ पे कहीं ना कहीं बातें सारी वही होगी, एक केवल ये पॉइंट अलग सा आ गया था, बाकी बातें लगभग सेम ही है। Licensee should maintain inspection book, ठीक है, ये बात भी सेम आ गई। Licensee must comply with any rule made subsequently and which the LA has given him penalty 1 month, ठीक है ना। तो ठीक है, सारी बातें लगभग हमारे पास सेम ही आ गई हैं जो उसकी वाली थी। अब मैन्युफैक्चर ऑफ न्यू ड्रग, अगर कोई नई ड्रग हमें मैन्युफैक्चर करना है तब क्या कंडीशन रहेंगी, तो उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। हम्म, हम्म, हम्म। Provisions applicable for the manufacture of new drug whether classified under schedule C, C1 और अदरवाइज। तो देखो बाकी सब तो सेम ही है, ये तीन प्रोविजंस का हमें ध्यान रखना, बाकी तो दोनों वो जो कंडीशंस ग्रांट के लिए थी और कंडीशन फॉर लाइसेंस वो सेम ही रहने वाली है। अब क्या है, no new drug can be manufactured unless prior approval of the LA has been taken. जब तक कि लाइसेंसिंग अथॉरिटी से अप्रूवल नहीं मिल जाएगा तब तक वो मैन्युफैक्चर नहीं होगा drug. Applicant should produce all documentary, ये देखो ये एक्स्ट्रा काम आ गया यहाँ पर। जो एप्लीकेंट होगा जो बनाना चाहता है वो सारे डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करेगा एंड अदर एविडेंस और सबूत पेश करेगा relating to the standards of quality. कोई नया ड्रग है तो जो जो उसका रिसर्च में चीजें लगी हैं या जो रिसर्च के रिजल्ट आया है वो सारा स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी मेंटेन करेगा, एविडेंस की तरह उसे पेश करेगा डॉक्यूमेंट में लगा करके, उसकी purity, strength and such other information as may be required including the result of the therapeutic trials. साथ साथ में जो थेरेपेटिक ट्रायल्स जो रिसर्च की उसमें क्या इफेक्ट आए हैं वो भी लगाएगा सारे document carried out on the new drug, जिससे कि लाइसेंसिंग अथॉरिटी देखेगी अच्छा ये पूरा रिसर्च होकर के ड्रग आया हुआ है और इसके थेरेपेटिक इफेक्ट अब सारे अच्छे आ रहे हैं, तब तो वो लाइसेंसिंग अथॉरिटी उसे अलाउ करती है मैन्युफैक्चर करने के लिए। While applying for license to manufacture a new drug or its preparation, an applicant, applicant should produce along with his application evidence, सबूत पेश करने हैं that the drug has already been approved, यानी कि उसे एक नए ड्रग की कैटेगरी में अप्रूवल मिल चुका है कि yes this drug is safe, now human being can use this, है ना। डब्ल्यू एच ओ जो बड़ी बड़ी संस्थाएँ होती हैं उसे अप्रूवल दे देती हैं। अब मैन्युफैक्चरिंग के लिए यहां आना पड़ेगा, फिर सारी वही कंडीशन लग जाएंगी। ये तीन कंडीशन एक्स्ट्रा, बाकी सारी कंडीशन सेम। क्लियर है? अब देखो इसमें बड़ा सेम है, इसमें कुछ खास नहीं है, थोड़ी बातें समझ लेते हैं। loan licese जैसे मैं बता चुका हूं, loan licese में क्या एक तरह से सिंपल सी बात है, किसी के पास फैक्ट्री है, मेरे पास पैसा है, मैं जाकर के उससे बोलूंगा भाई अपनी फैक्ट्री देगा, वो बोलेगा भाई मैं दे दूंगा, तू लाइसेंस लिया। अब मैं जाऊंगा लाइसेंस अथॉरिटी के पास, बोलूंगा भाई मेरे को लाइसेंस दो, मेरे पास फैक्ट्री नहीं है, पैसा है, मैं उसकी फैक्ट्री का इस्तेमाल करने वाला हूं। तो ये हो गया, मैंने क्या ले लिया, loan licese ले लिया। क्या ले लिया, loan licese. तो क्या कह रहा है, loan licence means licence which a licensing authority may issue to an applicant. कह रहा है loan licese का मतलब है कि एक लाइसेंस जो कि लाइसेंसिंग अथॉरिटी इशू करती है किसी एप्लीकेंट को, who does not have his own arrangement, जिसके पास अपना खुद का अरेंजमेंट नहीं है फॉर मैन्युफैक्चर करने के लिए, उसका अपने खुद के पास कोई चीज नहीं है, बट हु इंटेंड, बट जिसकी मंशा है, जिसकी इच्छा है, to avail himself of the manufacturing facility owned by another licensee, है ना, बट वो चाहता है कि वो मैन्युफैक्चरिंग करे, वो सारी फैसिलिटी ले जो किसी ओन्ड, उसका मालिक कोई दूसरा लाइसेंसी है, ठीक है ना। तो यानी कि उस फैक्ट्री का जो फैक्ट्री में, ठीक है ना, अब हुआ क्या, उस फैक्ट्री का लाइसेंस, यानी कि उस फैक्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग हो सकती है, उसका लाइसेंस है उसके पास, बात समझना। Issued for the manufacture for sale और distribution of drugs other than those specified in schedule C, C1 and X, ठीक है ना। तो कह रहा है इशू किया जाता है सेल और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए वो ड्रग्स को जो सी, सी वन और एक्स में स्पेसिफाइड है, उनको छोड़ करके, ठीक है। Application for licence is made in form 24A, 24A में इसको दिया जाता है। The licence issued in form 25A में, ठीक है, एप्लीकेशन 24A में दी जाती है और लाइसेंस मिलता है 25A में। Before grant of license, the licensing authority or CLLA has uh, shall get the premises inspected by one or more inspectors. ये लोग पहले जाकर के जो प्रीमाइसेस है उसको जाकर के इंस्पेक्शन करते हैं। Inspector shall check into all the portions of the plant. Inspector क्या करेगा, चेक करेगा सारे पोर्शन प्लांट के, and shall also inquire in professional qualification for the technical staff employed. और साथ साथ में जो टेक्निकल स्टाफ है, ठीक है, शैल आल्सो इंक्वायर, इंक्वायरी करेगा प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन की, जो टेक्निकल स्टाफ है क्या वो प्रोफेशनली क्वालिफाइड है, डिग्री वगैरह है उनके पास। For the manufacturing of additional item an application must be made to L. अगर कोई एडिशनल आइटम करना चाहते हैं तो फिर उसके आगे साथ एप्लीकेशन देनी पड़ेगी अलग से। Licensee is required to test each batch of raw material and finished product and the records must be maintained. वही कहानी आ गई कि लाइसेंसी को जरूरत है कि टेस्ट करे हर एक बैच के रॉ मटेरियल को, फिनिश प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट बन के आ गया उसको टेस्ट करे, एंड रिकॉर्ड मेंटेन करे, must be maintain for the period of 5 year from the date of manufacture. 5 साल के लिए क्या करेगा, मेंटेन करेगा। 2 year in case of drug having expiry date from the date of expiry. केवल जिनकी 2 ही साल है तो उसको 2 साल के लिए, जिनकी एक्सपायरी कम है तो उनको 2 साल के लिए मेंटेन करेगा। Loan licence is deemed to be cancel, loan licence cancel हो सकता है और सस्पेंड किया जा सकता है if licence owned by a loan licensee whose manufacturing facility has been availed by licensee is cancelled or suspended.
तो क्या loan licence is deemed to be cancelled और suspended if the licence owned by a loan licensee, जो लोन लाइसेंसी के द्वारा लाइसेंस लिया गया है, whose manufacturing facility has been availed by licensee is cancelled, जो कैंसिल कर दिया, यानी कि सीधी बात है whose manufacturing facilities has been availed by licensee is cancelled और सस्पेंडेड। तो कह रहा है कि उसको हम लोग कैंसिल कर सकते हैं loan licence, uh, suspended if the licence owned by a loan licensee, ठीक है, whose manufacturing facility is been availed by, I mean, availed by licensee is cancel. और ठीक है, वो कह रहा है कि वो कैंसिल हो सकता है, कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि अगर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जिसकी वो ले रहा है, अगर वो क्या हो जाए, uh, owned by a loan whose manufacturing facility is, ठीक है, वही बात आ गई यहाँ पर कि वो लोन लाइसेंस क्या हो सकता है हमारा कैंसिल भी हो सकता है अगर सारी चीजें प्रॉपर नहीं होंगी। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं नाउ repackaging license. तो repackaging license क्या होता है? रीपैकेजिंग मैंने पहले बता चुका हूं, देख लेते हैं। मान लो फैक्ट्री वन, ठीक है, ये फैक्ट्री वन है, इसने क्या किए, बड़े बड़े ये दवाइयां ना बल्क में बनाता है, बल्क प्रोडक्शन है इसका। किसका प्रोडक्शन है? बल्क प्रोडक्शन, ठीक है। यानी कि एक फैक्ट्री है, वो कहती है भाई हमारी दवाइयां बना के दे दो हमें, हजार हजार लीटर की, सौ सौ किलो के डब्बे बना के दे दो, सौ किलो का पाउडर का डब्बा दे दो हमें, या हजार लीटर का दवाई बना के दे दो। अब ये डब्बे आगे पार्सल हो जाते हैं, अब ये पहुंचते हैं दूसरी फैक्ट्री में, फैक्ट्री नंबर टू, यानी कि दूसरा बंदा होगा, वो इन डब्बों को खोलेगा और इसके अंदर से चाहे टैबलेट बनानी होगी या छोटे छोटे सौ सौ मिलीग्राम के डब्बे, ग्राम के डब्बे बनाने होंगे, या सौ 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 एम एल की दवाइयों को पैक करना होगा, यानी कि इसको खोल करके दोबारा से अलग से पैक करना है। बात समझ में आ रही है, है ना? तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग ये जो काम हुआ है, हमने कहा रीपैक हुआ, पहले पैक हुआ, दोबारा से पैक हुआ, that is called repackaging. Simple, अब समझ में आ जाएगा खटाक से। तो क्या बोल रहा है, repackaging licence are granted for breaking up of any drug. अब ब्रेकिंग अप का मतलब समझ गया ना, ये देखो सौ केजी का था, ब्रेक कर दिया छोटों में, तो ड्रग को तोड़ना, ठीक है ना। Breaking up any drug from a bulk container, bulk container बड़े वाले कंटेनर से into small packages and the labelling of such packages, फिर इसकी लेबलिंग कर देना with a view to its sale and distribution, उसको सेल और डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए, but does not include compounding और डिस्पेंसिंग, इसके अंदर कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग नहीं है। अदर देन those specified, कौन से होंगे जो सी और सी वन में स्पेसिफाइड नहीं है वो छोड़ करके बाकी सबके लिए हो सकता है ये। On application to L A in form twenty four B, इसका फॉर्म कौन सा twenty four B, licence is issued in form twenty five B में, subject to satisfy the following condition, तभी मिलेगा ये जब ये सारी कंडीशन फॉलोड होंगी। आओ फिफ्थ कंडीशन सारी वही फॉलो हो जाएंगी, देखो वही सारी सेम सेम आ जाएंगी, थोड़ा सा ध्यान देना हमको यहाँ पर। The repacking operation must be carried out under hygienic condition, obviously बात है, रीपैकिंग वापस से किसमें होनी चाहिए, हाइजेनिक कंडीशन में होनी चाहिए, साफ सुथरी जगह पर होनी चाहिए।
Under supervision of competent staff, जो कॉम्पिटेंट स्टाफ होगा, जो लायक स्टाफ है, जिसके पास डिग्री वगैरह है, उसके अंडर में होना चाहिए, ठीक है। नेमली स्टाफ कौन सा होगा? A person who holds an approved diploma in pharmacy और is and registered pharmacist, pharmacist होना चाहिए या उसके पास फार्मेसी की डिग्री होनी चाहिए। A person who has passed intermediate examination with chemistry as a principal subject, जिसने as a principal subject chemistry के तौर पे इंटर पास किया हुआ है। A person who has passed, uh, matriculation and has at least 4 year practical experience, मतलब 10वीं पास है, अब केवल रीपैकिंग करना है ना केवल हमें, 10वीं पास है, साथ साथ में 4 साल का मैन्युफैक्चरिंग एक्सपीरियंस है, डिस्पेंसिंग और रीपैकिंग ऑफ ड्रग है ना, और मैन्युफैक्चरिंग में, डिस्पेंसिंग में और रीपैकिंग ऑफ ड्रग में उसे 4 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब जितना डि-, अ, पढ़ाई कम उतना एक्सपीरियंस ज्यादा बढ़ा दिया गया है। Factory condition must specify condition prescribed in schedule M, factory condition schedule M के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। Applicant must have in his premises adequate facility for the testing of drugs which is separate from the repacking unit, ठीक है ना। तो applicant must have in his premises adequate facility, वहां पे पर्याप्त फैसिलिटी होनी चाहिए for the testing of drugs, ताकि ड्रग को टेस्ट कर सके, जो ड्रग आया है उसे कोई गड़बड़ लगती है उसे टेस्ट कर सके, which is separate from the repackaging unit, जो repackaging unit से अलग है। Licence must be kept at licensed premises and produced on request of DI. जो प्रीमाइसेस है जहां पे हो रही है रीपैकिंग वहां पे उसे लाइसेंस रखना है, डीआई आएगा तो उसको दिखाना है ड्रग इंस्पेक्टर को। Any change in competent staff must be reported to LA. अगर कोई कॉम्पिटेंट स्टाफ में चेंजेस हो रहे हैं तो लाइसेंसिंग अथॉरिटी को जाकर रिपोर्ट करना होगा। For repackaging of any additional item application must be made to LA. अगर कोई एडिशनल आइटम पहले कुछ और ड्रग लिया है अब कुछ और ला रहे हैं तो उसके लिए अलग से एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। The label on repack drug should be mention the name, जो रीपैकिंग, अ, वापस रिपैक किया है उसके ऊपर नाम और एड्रेस होना चाहिए लाइसेंसी का, and his licence number preceded by, उससे पहले क्या लिखा होगा, आरपीजी रीपैकेजिंग लाइसेंस नंबर। अब देखना दवाइयां का, दवाइयां देखना जिसमें आरपीजी एलआईसी नंबर लिखा होगा, है ना। अब देखा करना, खासकर जो अपने सोल्यूशन वगैरह, सोल्यूशन इन द सेंस, सिरप वगैरह होते हैं। The licence remain valid up to thirty first December of the year following the year in which it is granted. जिस साल दिया गया उसी साल में इकतीस दिसंबर तक ये वैलिड रहता है। क्लियर है बातें? तो बड़ा सिंपल था, कुछ बड़ी कॉमन चीज है। फैक्ट्री की कंडीशन देने से पहले और देने के बाद हर किसी में यही बातें हो रही हैं, तो बड़ा आसान है, कॉमन करके मर्ज कर दोगे तो सारी बातें कॉमन होकर आ जाएंगी। बस हर एक हेडिंग का जो एक मेन पॉइंट है वो ध्यान रख लेना है। क्लियर है? अब ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है, ये हमारा mind nurture का ऐड आ गया, ठीक है। तो मजा आया पढ़ के, थोड़ा सा बोरिंग है मुझे पता है, लेकिन एक एक चीज को मैं एक्सप्लेन करता हुआ चल रहा हूं आराम से, जिससे कि सारी चीजें क्लियर होती चले, ठीक है ना। तो आराम से कॉपी पेन लेके बैठे थे ना, हाँ कॉपी पेन लेके जरूर बैठना, ठीक है ना। और पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम है कॉल करें मुझे, और रिवाइज पक्का करें हर एक चीज को, कम से कम 2 या 3 बार 4 बार, ठीक है ना। तो पढ़ो और रिवाइज करो। All the best.